तो अगर कोई मेंट्रिक्स एंपको दे रखा है तो उसका एंवर्स कैसे निकालते हैं तो सबसे पहले आपको यहाना चाहिए कि एक मैट्रिक्स का एड्जॉइंट कैसे निकालते हैं अगर जैसे आपको नहीं आता कि अगर पास एक फॉर्मिला होता है अब फॉर्मिला हमारे पास यह होता है कि अगर हमें इंवर्स कैल्कुलिट करना है तो इंवर्स विछ इख वेड्जॉइंट of a upon mod of a ठीक है, तो a inverse निकालने को formula होता है, adjoint of a upon mod a तो adjoint of a हमने यहाँ पहले से find कर दिया है, अब mod a कैसे निकालते हैं, वो हम यहाँ पर देखेंगे ठीक है, so mod a हम कैसे calculate करते हैं, वो हम देखते हैं यहाँ पर ठीक है, तो करने पहले हमें यह पता होना चाहिए कि यहां पर हमारे पास क्या होता है यहां हमारे पास होता है प्लस यह होता है माइनस और यह होता है माइनस होता है यह माइनस होता है यह माइनस होता है यह माइनस होता है यह माइनस होता है फिर यहां फिर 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 प्लस माइनस प्लस इ 1 3, okay, फिर sign क्या है हमारा, minus का, तो minus, second element क्या हमारा, 2, फिर mod लगा दिया, अब इस row को add कर देंगे, इस column को add कर देंगे, क्या बचा हमारा, 3, 2 and 1 3, 3, 2, 1 3, फिर mod लगा दिया, फिर हमारा पस क्या sign है, plus का sign है, okay, तो हमने plus का sign लगा दिया, next element लिख दिया, जोगी हमारा 3, फिर हमने mod लगा है, इस row को add कर दिया, इस column को add कर दिया, क्या बचा हमारा, 3, 1 and 1, 1, okay, तो अब इसको हम जब solve करेंगे, particularly, तो हमें answer मिल जाएगा, ठीक है, that what is mod A, तो इसको हम calculate करेंगे, तो यहाँ पर आजाएगे, हमारा 1 into 3 वणन्द 3, and minus 2, ठीक है, 3 वणन्द 3, and 2 वणन्द 2, okay, तो इसको हम, इसी तरीकी से रहने देते हैं, और यहाँ पर हमारा पास करेंगे, minus 2, और इसको जाँ हमने solve किया, तो 3 जरीजा 9, and 2 वणन्द 2, plus 3, और यहाँ पर हमारा पास क्या जाएगे, 3 वणन्द 3, and minus 1, तो जाए और deeply solve करेंगे, तो यहां पर हमारे पास क्या आजाएगा, यहां पर हमारे border ie play, 1 यहां पर minus 2 into 7 and plus, यहां पर हमारे पास आजाएगा 3 in to 2 तो यहां पर हमारे पास क्या आजाएगा, 7 to the 14 यानि is 1 minus 14 plus 3 to the smaller spreads, 6 donc 6 and 1 हमारा क्या हो जाएगा, 27 तो हमारे पास क्या आजाएगा माइनस का 7 ठीक है ठीक है तो हमारे पास यह माइनस 7 आगया माइनस 7 कैसे आगया यह प्लस 6 और प्लस का अबन हमने add कर दिया और माइनस 14 में से update कर दिया माइनस का 7 आगया माइनस का 7 हमारे पास आगया तो यह हमारे पस किसकी value आ गई यह value आ गई mod of a mod of a की value आगई तो इसको हम formula में put कर देंगे तो हमारा क्या आ जाए? a-1'res आ जाएगा mod of a-7 आ गई तो इसको हम formula में put कर देते हैं तो a-1' बाद हमारा क्या जाएगा Adjoint of A Adjoint of A हमारा क्या था 1-7-2-3-0117-5 और upon में हमारे पास क्या आगा Mod of A यानि कि minus 7 तो हम इसको इस तरीक दिले लेख सकते हैं 1-3-1-7-0-7-2-1-5-5 तो यह हमारा A inverse आगे हैं तो I hope it's clear to you एक और तरीका होता हमारा A inverse निकालने का वो भी हम नेक्स कुछ वीडियो में आपके साथ डिस्क्स करेंगे I hope it's clear to you thanks for watching do like share and subscribe thank you